हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज मैं आप लोग को भारतीय चित्रकला के छह अंग, जिसे हम षडंग के नाम से जानते हैं, और ये बहुत ही फेमस है और अक्सर इसमें से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, कोई भी एग्जाम हो इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है। तो दोस्तों, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है और भारतीय चित्रकला में इन छह अंगों का क्या महत्व है, क्योंकि इन अंगों का प्रयोग करके हर कलाकार अपनी कलाकृतियों में एक अच्छा प्रभाव उत्पन्न करता है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आइए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। भारतीय चित्रकला के छह अंग, जिसे हम षडंग के नाम से जानते हैं। षडंग का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? जयमंगला में। जयमंगला एक पुस्तक है जिसमें हमें षडंग का उल्लेख मिलता है। षडंग क्या है? वात्स्यायन कृत कामसूत्र नामक ग्रंथ की टीका जयमंगला है। ये जयमंगला जो पुस्तक है वो कामसूत्र से लिया गया है और कामसूत्र के लेखक कौन? ये कामसूत्र से लिया गया और कामसूत्र के लेखक कौन है? वात्स्यायन। षडंग किसने लिखा है? यशोधर पंडित ने। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये कामसूत्र जो है इस पुस्तक से जयमंगला को लिया गया है और कामसूत्र के लेखक कौन है? वात्स्यायन। और जयमंगला के लेखक कौन है? यशोधर पंडित। ये आप अच्छे से याद कर लें। कभी-कभी ये पूछ देता है कि जयमंगला के लेखक कौन है, तो आप याद रखिए यशोधर पंडित, कामसूत्र के लेखक वात्स्यायन। और जयमंगला जो है वो किस पुस्तक से लिया गया है? कामसूत्र से। ये आप क्लियर करके रखें इसको। कामसूत्र के तृतीय अध्याय की टीका जयमंगला में यशोधर पंडित ने आलेख चित्रकला के कितने भेद बताए हैं? छह। ये कामसूत्र के तीसरे अध्याय की टीका करते हुए जयमंगला की रचना की गई है, जिसमें यशोधर पंडित ने इसे किया है और उसमें आलेख चित्रकला के कितने भेद बताए गए? छह। कौन कौन से हैं? पहला रूप भेद, दूसरा प्रमाण, तीसरा भाव, चौथा लावण योजना, पांचवा सादृश्य, छठा है वर्णिका भंग। ये कला के छह अंग हैं जिसे हम षडंग के नाम से जानते हैं। दोस्तों, इसको याद करने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है, आप इसे अगर याद कर लेंगे तो एग्जाम में कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे और सीरियल वाइज आप उसको बता सकते हैं। ये सूत्र आप याद रखिए, रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण योजनम सादृश्य वर्णिका भंग इत चित्र षडंगकम नामक सूत्र कहाँ से लिया गया है? ये जयमंगला पुस्तक से है ये सूत्र।
तो इसमें मैं आपको बता दूँ, इस सूत्र में आप देखिए रूप भेदा मतलब रूप भेद, प्रमाणानी, प्रमाणानी का मतलब प्रमाण, भाव, यहाँ पे देखिए भाव लावण योजनम एक ही में दिया है, तो यहाँ पे भाव, फिर लावण योजनम, फिर सादृश्य, और लास्ट में आता है वर्णिका भंग। ये मिला के सब छह हैं, ये हमारे षडंग के अंतर्गत आते हैं। तो हम इसमें सबसे पहला भेद जो है रूप भेद क्या है उसके बारे में जान लेते हैं। रूप भेद, रूपों के बाहरी भेदों का अध्ययन किया जाता है रूप भेद के अंतर्गत। इसमें रूपों के बाहरी भेदों का अध्ययन किया जाता है। भारतीय शास्त्रीय मत से शैली के आधार पर रूप कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का। चार प्रकार का रूप होता है, कौन कौन सा? पहला सत्य, दूसरा दूसरा जो है वैदिक, तीसरा नागर और चौथा मिश्र। ये जो है शैली के आधार पर, भारतीय शास्त्रीय मत से शैली के आधार पर ये रूप के प्रकार हैं चार। नेक्स्ट हमारा दूसरा जो है वो है प्रमाण। प्रमाण क्या चीज है अब हम उसे जान लेते हैं। अनुपात, सीमा, लंबाई, चौड़ाई तथा शरीर रचना किसके अंतर्गत आता है? प्रमाण। प्रमाण का सीधा सीधा तात्पर्य है माप अनुपात से। माइकल एंजेलो ने मानव देहाकृति को कितने भागों में बांटा है? आठ भागों में। जो मानव शरीर को माइकल एंजेलो ने कितने भागों में बांटा है? आठ। शुक्राचार्य ने पुरुषाकृतियों को कितने प्रकार का माना है? पांच प्रकार का, नर, क्रूर, असुर, वामन और कुमार। शुक्राचार्य ने। आदर्श मनुष्याकृति के लिए भारत में कौन सा ताल प्रमाण निर्देश निर्देशित हुआ है? नौ ताल। प्रमाण का एक अंश क्या कहलाता है? ताल। प्रमाण का जो यहाँ पे एक अंश है वो क्या कहलाता है? ताल। प्रमाण निर्धारण निर्धारण में ताल एक क्या है? एक सिर है। एक ताल बराबर कितना अंगुल होता है? बारह अंगुल। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ताल का मतलब आप ये देखिए, आपकी ये हथेली जो है, ये यहाँ तक जो पार्ट आता है, यहाँ तक, ये एक ताल के बराबर होता है। आप देखिए ध्यान से, यहाँ से एक पूरा आपका हथेली जितना है यहाँ तक एक ताल के बराबर होता है। और यही एक प्रमाण है शरीर को विभाजित करने के लिए। और एक ताल बराबर बारह अंगुल होता है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है।
और ये कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है कि एक ताल बराबर कितना अंगुल, बारह अंगुल। तो यहाँ पे कुछ आकृतियों को जो बांटा गया है कितने ताल में उन्हें बनाने चाहिए, तो हम उसके बारे में यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आकृतियां हैं और ताल। मानव साधारण जो है वो आठ ताल, ताल उत्तम नौ ताल। भयानक मानव जो है वो बारह ताल का होना चाहिए, राक्षस सोलह ताल का, कुमार आठ ताल का और बाल जो बालक है वो पांच ताल का। ये डिवाइड किया गया है इस तरह से, ये आकृतियां इस तरह से बनती हैं इतने तालों में। सिर को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में। अनुपात के लिए उचित ज्ञान को किस नाम से संबोधित किया जाता है? प्रमा नाम से। नेक्स्ट हमारा अगला जो है कला के छह अंगों में ये तीसरा भाग जो है वो भाव है। तो भाव के बारे में अब हम जान लेते हैं। भाव कहते हैं आकृति की भंगिमा को। हम आकृति की भंगिमा जो होती है उसे भाव कहेंगे। भाव कला को देता है अभिव्यक्ति। भाव का किससे घनिष्ठ संबंध है? रस से। ये काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामों में आ चुका है क्वेश्चन। शास्त्रों से रसों की निष्पत्ति मानी जाती है अस्थाई भाव से। सर्वप्रथम रस सिद्धांत किसने दिया? भरत मुनि ने। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में आ चुका है ये। आरंभ में भरत मुनि ने कितने रस तथा उनके कारक कितने अस्थाई भाव माने हैं? आठ रस तथा आठ अस्थाई भाव। वर्तमान में कुल कितने रस और उनसे संबंधित भावों का उल्लेख मिलता है? नौ रस व नौ भाव मिलते हैं हमें। भाव है भारतीय चित्र की आत्मा। भाव क्या है? भारतीय चित्र की आत्मा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो भरत मुनि ने बताया है जिसमें हमारे कुल भाव कितने हैं, कुल भावों की संख्या कितनी है? उनचास, फोर्टी नाइन, जिसमें से सात्विक भाव आठ है और संचारी भाव तैंतीस है। जिसमें से मैं आपको बता दूं कुल भावों की संख्या कितनी है? फोर्टी नाइन, जिसमें से अस्थाई भाव आठ हो गए, सात्विक भाव आठ और संचारी भाव तैंतीस, कुल मिला के भावों की संख्या हो गई फोर्टी नाइन, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामों में ये पूछा जा चुका है।
नेक्स्ट जो है चौथा पार्ट हमारा लावण योजना। लावण योजना क्या है? लावण योजना है बाह्य सौंदर्य का अभिव्यंजक। ये बाह्य सौंदर्य का अभिव्यंजक है। एक तरह से लावण योजना का मतलब होता है कलात्मक तथा सौंदर्य से रिलेटेड है, ये सुंदरता से संबंधित है। ये रूप गोस्वामी ने उज्ज्वल नीलमणि नामक ग्रंथ में लावण्य के विषय में क्या कहा? मोती की तरलता की भांति शोभित करने वाला गुण लावण्य है। नेक्स्ट हमारा उसमें था पांचवा जो भाग है कला के छह अंगों में, वो है सादृश्य। किसी मूल वस्तु, पदार्थ या भाव के साथ उसकी प्रतिकृति की समानता को दर्शाना कहलाता है। क्या कहलाता है? सादृश्य। सादृश्य एक तरह से देखे हुए चित्र के समान सादृश्य का मतलब है। अब यहाँ पे भावों से संबंधित कुछ बात है और रस से संबंधित है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है। रस तथा उनसे संबंधित भाव। देखिए रस कौन कौन से हैं? श्रृंगार का भाव क्या होता है? रति। हा, हास्य का क्या होता है? हास। करुण का क्या होता है? शोक। जो भाव है करुण रस का शोक होता है। वीर का क्या होता है? उत्साह। रौद्र का क्रोध। भयानक का भय। विभत्स का घृणा। अद्भुत का आश्चर्य। शांत का क्या होता है? निर्वेद। तो ये हमारे नौ रस हैं और उनके ये नौ भाव हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें से कई बार एग्जामों में क्वेश्चन आता है कि वीर रस का स्थायी भाव क्या है, तो ऐसे इस तरह से क्वेश्चन बन जाता है। भारतीय कला में शरीर रचना हेतु प्रधान रूप से किन उपमान उपमानों का प्रयोग हुआ है? स्थिर मुख का। स्थिर मुख, अंडाकृति, चंचल मुख, पान की आकृति जैसी, प्रसन्न नेत्र खंजन पक्षी के समान, विलासी नेत्र परवल की फांक के समान, योगी का नाक ऊ की आकृति जैसा, आदर्श कान गिद्ध की आकृति के समान। नेक्स्ट है हमारा लास्ट, जो कि कला के छह अंगों में छठवां जो पार्ट है उसका, वर्णिका भंग। वर्णिका भंग जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। वर्णिका भंग किसे कहते हैं? नाना वर्णों की सम्मिलित भंगिमा को। नाना का मतलब विभिन्न प्रकार के रंगों की सम्मिलित भंगिमा। चित्र के षडांगों में सबसे कठिन साधना होती है वर्णिका भंग की, रंगों की। प्रमुख वर्ण है, प्रमुख वर्ण कौन कौन से? पांच प्रकार के, लाल, पीला, सफेद, नीला और काला। दोस्तों मैं आपको एक चीज और बता दूं, वर्णिका भंग का सीधा सीधा तात्पर्य है रंगों से।
जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने भारतीय चित्रकला के जो छह अंग है, षडंग जिसे बोला जाता है, उसके बारे में बताया है। दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है, तो आप इसे अच्छे से याद करें और कॉपी में नोट करें। दोस्तों, यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों, इसी प्रकार से मैं और भी विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।